Good morning friends, target high में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट से भर्ती विज्ञापन आ चुका है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट दोस्तों इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल का ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। और बात करें पोस्ट की तो दोस्तों इसमें नर्सिंग स्टाफ साथ में पैरामेडिकल स्टाफ के लिए भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। अन्य कई इसमें पोस्ट शामिल हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों आप हमारे Telegram channel और Whatsapp Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। दोस्तों हमारे द्वारा जितने भी वैकेंसी की बार जानकारी दी जाती है वो सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा। तो दोस्तों टेलीग्राम और Whatsapp Channel में जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप ज्वाइन होके ये इजी तरीके से दोस्तों ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और। दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन BECIL से जारी किया गया है। Broadcast engineering consultant India limited से दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ। गवर्नमेंट ऑफ गोवा से दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ और इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। आपकी posting All India Institute of Ayurveda Goa में आपको पोस्टिंग दी जाएगी। और दोस्तों आउटसोर्स बेसिस पे भर्ती विज्ञापन जारी हुआ, आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दी जाएगी। हम बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो पहला जो पोस्ट है वो मेडिकल ऑफिसर के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट बारह है और इसमें आपसे क्वालिफिकेशन में एमडी या एमएस आपका कंप्लीट होना चाहिए आयुर्वेदा से, विथ क्लिनिकल एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। फोर्टी फाइव ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं दोस्तों STAFF NURSE के लिए, तो ट्वेंटी टोटल पोस्ट है। आपके पास क्वालिफिकेशन बीएससी नर्सिंग ऑनर्स से अगर है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, या फिर आप बीएससी नर्सिंग वाले हैं या बीएससी नर्सिंग फोर ईयर आयुर्वेदा वाले हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और दोस्तों डिप्लोमा वाले कैंडिडेट अगर आप हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। Diploma in general nursing midwifery वाले हैं और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से टू इयर्स का इसमें एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। हंड्रेड बेड के हॉस्पिटल में आपका ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। और thirty seven sorry thirty five year आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। Thirty seven thousand per month आपको सैलरी दिया जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट की बात करते हैं तो lab technician के लिए है। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। Science graduate from any recognise university के साथ होना चाहिए and diploma in medical laboratory technology. आपके पास दोस्तों बीएससी कंप्लीट होना चाहिए।
ग्रेजुएट भी होना ज़रूरी है, साथ में आपके पास डिप्लोमा होना भी ज़रूरी है, डीएमएलटी कोर्स कंप्लीट होना चाहिए, या फिर आपके पास ट्वेल्थ पास है with diploma in medical laboratory, twelfth pass और डीएमएलटी कंप्लीट है और फोर ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस है सेम फील्ड में, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी, फोर्टी फाइव ईयर्स इसमें एज लिमिट दिया गया है। दोस्तों इसमें बीएमएलटी वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। बीएमएलटी वाले कैंडिडेट से वन ईयर का इसमें एक्सपीरियंस मांगा जा रहा। किसी भी रिलेवेंट फील्ड या रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल में आपका ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। हम नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं तो वार्ड अटेंडेंट के लिए है, टोटल सोलह पोस्ट हैं और ट्वेल्थ पास होना चाहिए एनी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज बोर्ड के साथ। वन ईयर का आपके पास वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए सेम फील्ड में। थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, सत्रह हज़ार रुपये सैलरी रहेगी। रेडियोलॉजी टेक्नीशियन के लिए दोस्तों एक पोस्ट है, आपके पास रेगुलर डिप्लोमा इन रेडियोग्राफी में होना चाहिए, ट्वेल्थ पास, साथ में दोस्तों डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोग्राफी में। ट्वेंटी फाइव ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी। PHARMACIST की बात करें दोस्तों तो एक ही पोस्ट शामिल है, बी फार्मा आयुर्वेदा के लिए विथ थ्री ईयर का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, या फिर आपके पास आयुर्वेदा डिप्लोमा है फार्मेसी में तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से इसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। फोर्टी फाइव ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी एट थाउजेंड सैलरी दी जाएगी। दोस्तों इसमें dresser के लिए भी पोस्ट शामिल है, एक पोस्ट है और आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साथ में आपको नॉलेज होना ज़रूरी है फर्स्ट एड का और वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए ड्रेसिंग में। थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी रहेगी। पंचकर्मा टेक्नीशियन के लिए भी है दोस्तों और इसमें पाँच पोस्ट मेल के लिए है, पाँच पोस्ट फीमेल के लिए, टोटल दस पोस्ट हैं और ट्वेल्थ पास होना चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड के साथ, वन ईयर का आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स कंप्लीट होना चाहिए पंचकर्म में और थर्टी ईयर्स एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी। बात कर लेते हैं ओटी असिस्टेंट के लिए तो एक पोस्ट है, आपके पास ot technician या असिस्टेंट का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर का एक्सपीरियंस के साथ और फोर्टी फाइव ईयर्स एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों इसमें बहुत सारे अन्य पोस्ट शामिल हैं, देख सकते हैं MTS के लिए, ड्राइवर के लिए, योगा थेरेपिस्ट के लिए भी है। योगा थेरेपिस्ट से आपके पास पीजी डिग्री होना चाहिए योगा में और फिजियोथेरेपिस्ट के लिए भी पोस्ट शामिल कर लिया गया है, आपके पास डिग्री होना चाहिए मिनिमम थ्री ईयर के एक्सपीरियंस के साथ और फिजियोथेरेपिस्ट को फिफ्टी थाउजेंड सैलरी दी जाएगी, फोर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी दोस्तों पोस्ट शामिल है, आपके पास डिग्री होना चाहिए डाटा एंट्री ऑपरेटर का।
कंप्यूटर एप्लीकेशन में अगर आपके पास डिग्री है और वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। IT assistant के लिए भी है और लैब अटेंडेंट के लिए दोस्तों देख सकते हैं अठारह नंबर पे टोटल दस पोस्ट शामिल है। आपके पास twelfth pass from any board के साथ होना चाहिए, प्लस आपके पास फोर ईयर का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। सेम फील्ड में दोस्तों आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर आपके पास डिग्री है from any recognise university with two years के एक्सपीरियंस के साथ। दोस्तों अगर आपके पास B M L T complete है और दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अठारह हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहेगी। थर्टी ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया गया है। बायोमेडिकल इंजीनियर के लिए भी देख सकते हैं पोस्ट है, बीई या बीटेक आपके पास कंप्लीट होना चाहिए। पब्लिक रिलेशन ऑफिसर के लिए भी है, आपसे इसमें एमबीए या एमपीएच कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। पर्सनल सेक्रेटरी के लिए भी है दोस्तों, डीन के लिए इसमें रहेगा पर्सनल सेक्रेटरी का। और ग्रेजुएट फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के साथ होना चाहिए। साथ में आपको हंड्रेड या one twenty word per minute speed आपके पास शॉर्ट हैंड होना चाहिए। थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, फोर्टी फोर थाउजेंड सैलरी रहेगी। और म्यूजियम कीपर के लिए भी इसमें पोस्ट है। ऑप्टोमेट्रिस्ट के लिए भी दोस्तों पोस्ट शामिल कर लिया गया है, नंबर ऑफ पोस्ट दो है। आपके पास सेम फील्ड में डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। डिग्री फोर ईयर का होना ज़रूरी है और वन ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड आपको सैलरी दी जाएगी। दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन टोटल चौबीस अलग अलग पद के लिए जारी किया गया है, जिसमें आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। आउट सोर्स बेसिस पे भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। बात कर लेते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई आप ऑनलाइन के माध्यम से करेंगे, इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। ये देख सकते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot B E C I L dot com. इस वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको आवेदन करना होगा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो सिलेक्शन आपका candidate will be inform by email या telephone for their skill test interview, या आपको दोस्तों स्किल टेस्ट या इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होगा। और इसके लिए आपको इन्फॉर्म किया जाएगा बाय ईमेल या टेलीफोन, आपको ईमेल के द्वारा इन्फॉर्म किया जाएगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होंगे, केवल दोस्तों शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही इन्फॉर्म किया जाएगा। इसमें आपको बता दिया गया only short listed candidate as per above eligible criteria will be call for skill test. केवल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही इंटरव्यू या स्किल टेस्ट के लिए इन्फॉर्म किया जाएगा। और अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट देख सकते हैं, last date for submission of application form उन्नीस दस दो हज़ार तेईस, उन्नीस अक्टूबर तक दोस्तों आप इसमें ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर पाएंगे। इसका लास्ट डेट रहने वाला है। और इसमें आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा, इसके लिए भी आपको बताया गया है। जनरल के लिए आठ सौ पचासी रुपये आपको फ़ीस पे करना होगा, ओबीसी के लिए आठ सौ पचासी, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ इकतीस, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ सौ पचासी, वुमेन कैंडिडेट के लिए आठ सौ पचासी और ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों पाँच सौ इकतीस रुपये आपको फीस पे करना होगा। ये पीडीएफ के लिए आप Telegram channel पे जुड़ जाएं, वहां से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.